हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे। तो weekly current affair session में आपका स्वागत है। अगर आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो स्टेट की हो, सेंटर की हो, हर एग्जाम के लिए Current Affairs बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत हेल्पफुल है। आजकल Current Affairs से क्वेश्चन बहुत बल्क में पूछे जा रहे हैं, इसलिए मैं वीकली भी ला रही हूँ, मंथली भी ला रही हूँ। उम्मीद कर रही हूँ आपको काफ़ी हेल्पफुल हो रहे होंगे। तो चलिए आज के सेशन स्टार्ट करते हैं। So the first question is, popular playback singer has passed away in May 2022। लोकप्रिय प्लेबैक सिंगर का मई 2022 में निधन हो गया। अभी हाल फिलहाल में ही निधन हुआ है इनका, अपने कृष्ण कुमार कुनाथ जी, ठीक है, जिनको लोग केके के नाम से जानते थे। बहुत ही फेमस प्लेबैक सिंगर थे ये। इन्होंने बहुत सारे अच्छे गाने गाए हैं। अपने कोई एक कॉन्सर्ट के दौरान ये 50 प्लस एज के थे, वहाँ पर इनकी मौत हो गई, ठीक है। तो कृष्ण कुमार कुनाथ जी नाम था इनका, केके। नेक्स्ट है, who has been posthumously awarded the Kirti Chakra award by the President Ramnath Kovind. राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा किसे मरणोपरांत कीर्ति चक्र पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ठीक है, अल्ताफ हुसैन भट्ट जी को। अल्फात हुसैन, अल्ताफ हुसैन भट्ट जी को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा मरणोपरांत कीर्ति चक्र पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। थोड़ा इनके बारे में हम जानते हैं। जम्मू कश्मीर पुलिस के सिपाही अल्ताफ हुसैन भट्ट को मरणोपरांत कीर्ति चक्र से सम्मानित किया गया। ये जम्मू कश्मीर पुलिस में थे ये, ठीक। नेक्स्ट है, as per the F I H world ranking, what is the rank of India men's hockey team in June 2022? F I H विश्व रैंकिंग के अनुसार जून 2022 में भारत की पुरुष हॉकी टीम का क्या स्थान रहा है? भारत का रहा है फोर्थ रैंक, ठीक है। भारत की पुरुष हॉकी टीम का फोर्थ रैंक रहा है जब एफ आई एच विश्व रैंकिंग हुई थी तो, ठीक। थोड़ा हम इसके बारे में जानते हैं। हॉकी में भारतीय पुरुष टीम ने अपना चौथा स्थान बनाए रखा, जबकि महिला टीम की बात करें तो वो छठे स्थान पर रही है, ठीक। देखते हैं कैसा रहा। अगर हम मेंस की बात करें, जो मेंस का निकला है, पुरुष टीम का निकला है, जो कौन-कौन से टॉप फाइव हैं, ऑस्ट्रेलिया है, बेल्जियम है, नीदरलैंड है, फिर इंडिया अपना फोर्थ नंबर पे है, फिर जर्मनी है, ठीक। अब महिलाओं का देखते हैं जरा। महिलाओं में है, महिलाओं की अगर हॉकी टीम की बात करें टॉप फाइव की, तो नीदरलैंड सबसे ऊपर चल रहा है, फिर अर्जेंटीना है, ऑस्ट्रेलिया है, इंग्लैंड है, जर्मनी है, अपना इंडिया सिक्स नंबर पे है, ठीक है। अब जो ये रैंकिंग निकालता है कौन है वो? F I H, international hockey federation, जिसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड में है। सीईओ थेरसी वेल जी हैं, प्रेसिडेंट डॉक्टर रविंद्र ध्रुव बात्रा जी हैं। फाउंड हुई थी 7 जनवरी 1924 पेरिस में। बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, स्टार्टिंग में ऐसे क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, हमें देखने जरूर चाहिए ऐसे क्वेश्चन, ठीक। नेक्स्ट है अपना, which country has won its first ever medal at the I B S A judo grand Prix in June 2022? जून 2022 में, ठीक, जून 2022 में I B S A judo grand prix में किस देश ने अपना पहला पदक जीता है? तो आई बी एस ए क्या है ये? इंटरनेशनल Blind Sports Federation, ठीक, इंटरनेशनल ब्लाइंड स्पोर्ट्स फेडरेशन है। तो ये अपने इंडिया ने जीता है, ठीक है, इंडिया ने जीता है जून 2022 में। देखते हैं थोड़ा इसके बारे में। भारत ने कजाकिस्तान के नूर सुल्तान में आयोजित आईबीएसए नूर सुल्तान में आयोजित हुआ था जूडो ग्रैंड प्रिक्स में अपना पहला पदक जीता है। Indian blind and para judo association के जूडोका कपिल परमार ने इस स्पर्धा में कांस्य पदक जीता है, ठीक है, किसने? कपिल परमार जी ने कांस्य पदक जीता है। नेक्स्ट है, according to the revise flag code of India the Indian national flag of tricolour can now be made up of dash and with the help of machine. Bharat के संशोधित ध्वज संहिता के अनुसार भारतीय राष्ट्रीय ध्वज या फिर तिरंगा बोलते हैं, अब डैश और मशीनों की मदद से बनाया जा सकता है, ठीक है। तो पहले कॉटन के कपड़े का बनता था, अब पॉलिस्टर के कपड़े को भी मंजूरी दे दी गई है कि पॉलिस्टर के कपड़े मशीनों की मदद से भी बनाया जा सकता है, ठीक है। थोड़ा हम देखते हैं, केंद्र सरकार ने दिसंबर 2021 में ध्वज संहिता में संशोधन करते हुए पॉलिस्टर या मशीन से बने राष्ट्रीय ध्वज को भी अनुमति दे दी है। पहले कपास से, रेशम, ऊन, खादी इनसे बनते थे, ठीक है। अब मशीन और पॉलिस्टर को भी एग्रीमेंट दे दिया कि हाँ इनसे बन सकते हैं हमारा जो ध्वज। नेक्स्ट है, the India man hockey team has won dash in hockey Asia cup 2022 after defeating Japan 1-0। भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने जापान को 1-0 से हराकर हॉकी एशिया कप 2022 डैश जीता है, ठीक है। तो कौन सा मेडल जीता है? Bronze medal. भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने जापान को 1-0 से हराकर कांस्य पदक जीता है, ठीक। थोड़ा देखते हैं, भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने जापान को हराकर हॉकी एशिया कप 2022 में कांस्य पदक अपने नाम कर दिया है भारत ने, और किसको हराकर? जापान को हराकर, ठीक। जो भारत के कप्तान है वीरेंद्र लकाड़ा ने अपने मजबूत रक्षात्मक कार्य के लिए प्लेयर ऑफ द मैच का भी पुरस्कार जीता है। वहीं अगर हम बात करें 2022 पुरुष हॉकी एशिया कप, पुरुष हॉकी एशिया कप का 11वां संस्करण था, 11 संस्करण था, जिसमें इंडिया जीता है और जापान को हराया है, जापान को हराया है। और वीरेंद्र लकाड़ा जो थे, कप्तान जो थे, उनको प्लेयर ऑफ द मैच का पुरस्कार जीता है। नेक्स्ट है, which Indian chef has been ranked among the top 10 global chef in the world by Gazette Review in June 2022? जून 2022 में गजट रिव्यू द्वारा किस भारतीय शेफ को दुनिया के शीर्ष 10 वैश्विक शेफ में स्थान दिया गया है? कौन से को आप पिक्चर से ही रिलेट कर सकते हैं, इनको कौन नहीं जानता है, अपने विकास खन्ना जी को, ठीक है, विकास खन्ना जी हैं। तो ये भारतीय शेफ की दुनिया में 10वें नंबर पे बहुत ही ग्रेट शेफ के रूप में इन्होंने जगह बना ली है, ठीक है। तो शेफ विकास खन्ना को गजट रिव्यू द्वारा दुनिया के शीर्ष 10 वैश्विक शेफ के स्थान में जगह दे दी गई है, ठीक है। और ये पूरी सूची में एकमात्र भारतीय शेफ बन गए हैं, ठीक है।
गजट रिव्यू में जो खन्ना को छठा स्थान दिया गया, ब्रिटिश शेफ गार्डन रामसे सूची में सबसे आगे हैं। अगर भारत की बात करें तो सिर्फ खन्ना जी हैं जिनका छठा स्थान है, ठीक है, गजट रिव्यू में, ठीक है। और सबसे ऊपर है गार्डन रामसे जो ब्रिटिश के शेफ हैं। तो जो मिस्टर खन्ना है वो दुनिया की सबसे महंगी कुक बुक बनाने के लिए इनको जाना जाता है। सबसे महंगी जो कुक बुक है जिससे खाना देख के बना सकते हैं वो इन्होंने बनाई है, ठीक, विकास खन्ना जी ने। नेक्स्ट है which country women shooting team has won gold medal in the tenth metre air rifle women team event at ISSF World Cup 2022। किस देश की महिला निशानेबाजी टीम ने आईएसएसएफ विश्व कप 2022 में 10 मीटर एयर राइफल महिला टीम स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है? अपनी इंडिया ने, ठीक है। थोड़ा हम इसके बारे में अब जानते हैं कौन सी वो वुमेन्स की टीम थी, ठीक, और आईएसएसएफ क्या है। एक्चुअली आईएसएसएफ है इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन, ठीक। और अब इसमें जो हमारी एलावेनिल है, एलावेनल, एलावेनल है, इनावेलर का पूरा नाम है एलावेनल वाला रिविन। श्रेया है, श्रेया है और रमिता, और रमिता है। इन्होंने भारतीय महिला निशानेबाज टीम में बाकू में हुआ था ये आईएसएसएफ विश्व कप 2022 में 10 मीटर राइफल में स्वर्ण पदक जीत लिया है, ठीक है। बहुत ही अचीवमेंट की बात है ये अपने भारत के लिए, ठीक। आगे देखते हैं, who among the following has won the Monaco Grand Prix in May 2022। निम्नलिखित में से किसने मई 2022 को मोनाको ग्रैंड प्रिक्स जीता है, ठीक। तो ये अपने सर्जियो पेरेज, सर्जियो पेरेज ने मई 2022 को मोनाको ग्रैंड प्रिक्स जीता है, ठीक। नेक्स्ट है which state has won the twelfth Hockey India junior man national championship in May 2022। किस राज्य ने मई 2022 में 12वीं हॉकी इंडिया जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप जीती है? उत्तर प्रदेश ने। तो उत्तर प्रदेश ने बारहवीं, ट्वेल्थ एडिशन था, बारहवीं हॉकी इंडिया जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप जीती है, ठीक है। थोड़ा देखते हैं हम। उत्तर प्रदेश हॉकी ने मई 2022 को फाइनल में हॉकी चंडीगढ़ को हरा के बारहवीं हॉकी इंडिया जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप जीती है, ठीक है। ये फाइनल मैच तमिलनाडु के कोविलपट्टी में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? तमिलनाडु के कोविलपट्टी में। ट्वेल्थ नंबर का एडिशन था। उत्तर प्रदेश जीती है, हराया चंडीगढ़ को है, ठीक है। और कौन सी है? जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप, ठीक। और अगर ये तो 2022 में हुआ है, 2021 की बात करें तो वो ग्यारहवां संस्करण भी उत्तर प्रदेश ने जीता था, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं, हरियाणा बारहवीं हॉकी इंडिया सब जूनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2022 जीती है। उत्तर प्रदेश तो पुरुष जीता है, हरियाणा अपनी महिला जीती है, सब जूनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2022 जीती है। वहीं उड़ीसा को बारहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप का ताज पहनाया गया है। ठीक है, चैंपियन 2022 का आयोजन भोपाल मध्य प्रदेश में किया गया था। ठीक, नेक्स्ट है which state government has launched a new health and wellness app Aayu to address chronicle disease and lifestyle disorder. किस राज्य सरकार ने चिरकालिक बीमारियां और जीवन शैली संबंधी विकारों को दूर करने के लिए एक नया स्वास्थ्य कल्याण ऐप लॉन्च किया है? तो ये अपने कर्नाटक सरकार ने। थोड़ा देखते हैं, कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने मई 2022 को योग और ध्यान के लिए माध्यम से चिरकालिक बीमारियों को जीवन शैली संबंधी दूर करने के लिए ऐप बनाई है, आयु ऐप। ठीक है, अब इस ऐप के तहत क्या होगा, जो डॉक्टर हैं वो पूरा हिस्ट्री निकालेंगे, उनकी समाधान करेंगे, उनका कल्याण करेंगे, उनको परामर्श करेंगे, ठीक है, परामर्श प्रदान करेंगे और उनको अपनी निगरानी में रखेंगे और बिल्कुल तेज़ी से उनका इलाज करेंगे। ये सब हो रहा है इस ऐप के और ये कर्नाटक सरकार ने शुरू की है। ठीक है, नेक्स्ट है अपना, अगर कर्नाटक का देखें हम, फॉर्म हुई थी 1 नवंबर 1956 में, कैपिटल है बेंगलुरु में, गवर्नर है थवारचंद गहलोत जी हैं, चीफ मिनिस्टर बसवराज बोम्मई है। क्योंकि अगर कर्नाटक सरकार ने कुछ किया है तो इनका क्वेश्चन पूछा जा सकता है, स्टैटिक भी करंट भी, कि कौन गवर्नर चल रहे हैं, कौन चीफ मिनिस्टर चल रहे हैं। नेक्स्ट है former president of dash Bujar Nishani has passed away in May 2022। कहाँ के हैं ये राष्ट्रपति बुजर निशानी, जिनका अभी हाल में ही निधन हो गया है? ये अपने अल्बेनिया के हैं। ठीक है, अल्बेनिया के हैं। थोड़ा इनके बारे में हम देखते हैं। उन्होंने 2012 से 17 तक अल्बेनिया के राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया। 45 साल की उम्र में उन्हें कम्युनिस्ट अल्बेनिया के बाद सबसे कम उम्र और छठे राष्ट्रपति के रूप में चुना गया। ये इनका अचीवमेंट है, इसीलिए बता रही हूँ, पूछा जा सकता है। अगर अल्बेनिया की बात करें, कैपिटल है तिराना, प्रेसिडेंट है इलेर मेटा, प्राइम मिनिस्टर है एडी रामा, करेंसी चल रही है अल्बेनिया की अल्बेनिया लैक। ठीक, नेक्स्ट है according to the geological survey of India which of the following state has the largest gold reserve in the country. भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में देश का सबसे बड़ा स्वर्ण भंडार है? गोल्ड का भंडार है सबसे ज्यादा बिहार में। अपने बिहार में गोल्ड का सबसे ज्यादा भंडार है। ठीक, नेक्स्ट है who has topped the Fortune 500 list of highest paid CEO executive in the world. दुनिया में सबसे अधिक वेतन पाने वाले सीईओ अधिकारियों की फॉर्च्यून 500 सूची में सबसे ऊपर कौन है? फोटो से ही देख सकते हैं आप, एलोन मस्क जी। जो अपने एलोन मस्क जी हैं वो सबसे अधिक वेतन पाने वाले सीईओ हैं, जो कि फॉर्च्यून 500 की सूची में सबसे ऊपर है, एलोन मस्क जी। ठीक, नेक्स्ट है, who has won the women T twenty challenge 2022 with a 4 run victory over Velocity in the title clash. Title clash में वेलोसिटी पर 4 रन से जीत के साथ महिला टी ट्वेंटी चैलेंज 2022 किसने जीता है? सुपरनोवास ने। सुपरनोवास ने टाइटल क्लैश में वेलोसिटी पर 4 रन से जीत के साथ महिला टी ट्वेंटी चैलेंज 2022 अपने नाम कर लिया है। ठीक, नेक्स्ट है, union minister Jitendra Singh has inaugurated North India first industrial biotech park at. केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने डैश में उत्तर भारत के पहले औद्योगिक बायोटेक पार्क का उद्घाटन किया। कहाँ पर किया पूछ रहे हैं? अपने जम्मू में। ठीक है, जम्मू में केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने उत्तर भारत का, नॉर्थ इंडिया का सबसे पहला इंडस्ट्रियल बायोटेक पार्क का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट है, who has won a gold medal in Greece with a 7.95 meter jump at Venezuela Chania 2022 athletic meet in May 2022। मई 2022 को वेनेजुएला चानिया 2022 एथलेटिक्स मीट में ग्रीस में 7.95 मीटर की छलांग लगाकर किसने स्वर्ण पदक जीता है? मुराली श्रीशंकर ने। ये देख लीजिए कितने मीटर, 7.95। ठीक है, कहाँ हुआ था? वेनेजुएला चानिया में। ठीक है, 7.59 मीटर की छलांग लगा के स्वर्ण पदक मुराली जी ने अपने नाम कर लिया है। नेक्स्ट है, veteran journalist Padmanand Jha passed away on 30 May 2022. He was the one of the founding member of Dash newspaper. अभी हाल में ही पत्रकार हैं जो वेटरन पत्रकार हैं पद्मानंद झा का मई ती-, अ, 30 मई 2022 को निधन हो गया। पूछ रहे हैं कि वो कौन से समाचार पत्र के संस्थापक थे, ठीक है, फाउंडिंग मेंबर थे पायोनीर के, दी पायोनीर के। ठीक है, बहुत ही फेमस वेटरन जर्नलिस्ट थे पद्मानंद झा जी, जो कि एक one of the founding member थे पायोनीर, द पायोनीर न्यूज़पेपर के। नेक्स्ट है, which day is celebrated as the world no tobacco in May 2022। अभी बहुत ही चला ये वाला कैंपेन। मई 2022 में किस दिन को विश्व तंबाकू निषेध दिवस के रूप में मनाया जाता है? 31 मई को। ठीक है, 31 मई को वर्ल्ड नो टोबैको डे मनाया जाता है, जो इस बार का विषय था प्रोटेक्ट द एनवायरनमेंट, पर्यावरण की रक्षा करें। ठीक, नेक्स्ट है, who has become the national champion in the man open surf category at the Indian Open of surfing. Indian Open of surfing में पुरुषों की ओपन सर्फ श्रेणी में राष्ट्रीय चैंपियन कौन बन गया है? अपने रमेश बुदियाल जी। ठीक है, Ramesh Budiyal ji Indian Open of surfing में पुरुषों की ओपन सर्फ श्रेणी में राष्ट्रीय चैंपियन बन गए हैं।
थोड़ा देखते हैं। कर्नाटक के रमेश बुदियाल ने तमिलनाडु के अजीज अली को हराया। जो अपने रमेश बुदियाल जी हैं वो कर्नाटक के हैं, ठीक, और हराया अजीज अली जी को तमिलनाडु के। सुगर बनारस से महिला की ओपन सर्फ श्रेणी में राष्ट्रीय चैंपियन बनी, ठीक, महिलाओं में भी बनी है सुगर बनारस से। प्रतियोगिता का आयोजन सर्फिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया द्वारा किया गया था। तीन दिवसीय प्रतियोगिता कर्नाटक के मैंगलुरु में पनबरू बीच पर आयोजित की गई, ठीक है। कहाँ पर की गई और कौन पुरुषों में जीता, कौन महिलाओं में जीता, कौन इसका आयोजन करवाता है, सब बता दिया डिटेल में। नेक्स्ट है, who has become the first Indian to win a bronze medal in the women V L two two hundred metre event at Para World Cup 2022। Para canoe विश्व कप 2022 में महिलाओं की V L two two hundred metre स्पर्धा में कांस्य पदक जीतने वाली पहली भारतीय कौन बन गई? प्राची यादव जी, ठीक है, प्राची यादव जी, इनकी मीटर देख लेना कितना है, 200 मीटर में, ठीक है, सबसे पहली भारतीय बन गई हैं ये पैरा कैनो विश्व कप 2022 में। नेक्स्ट है, which state has been selected for the World No Tobacco Award 2022 by the World Health Organization. विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा विश्व तंबाकू निषेध दिवस किस राज्य को चयन किया गया है? झारखंड को। झारखंड को विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा विश्व तंबाकू निषेध दिवस पे पुरस्कार मिला है, ठीक है, 2022 का। नेक्स्ट है, which team has won the fifteenth edition of IPL on 29 May 2022। जिसने मेरी आईपीएल की वीडियो देखी होगी वो टिक कर लेंगे। मैं इतनी डिटेल में लाई हूँ आईपीएल की वीडियो, आपको ऐसा कहीं नहीं मिलेगा, पूरा निचोड़ है स्टार्टिंग से एंड तक का, ठीक है। तो अगर जिसने वो देखी होगी वो आ, कमेंट करिए। बाकी मैं बताती हूँ आईपीएल इस बार किसने जीता है, अपने गुजरात टाइटन ने, ठीक है। नई थी ये, इस बार नई टीम आई है और नई टीम ने अपना बिल्कुल झंडे गाड़ दिए गुजरात टाइटन ने, ठीक है। थोड़ा इसके बारे में हम जानते हैं। अहमदाबाद में फाइनल में राजस्थान रॉयल्स को हरा के गुजरात टाइटंस ने आईपीएल का पंद्रहवां संस्करण जीत लिया। कौन, एक बार रिवीजन करवा रही हूँ, हाँ ये मैं आपका, वैसे तो आप, मुझे उम्मीद है आपने देख ली होगी वो आईपीएल की, फिर भी एक बार रिवीजन है। पंद्रहवां संस्करण था, गुजरात टाइटंस जीता, रनर अप टीम रही राजस्थान रॉयल्स, ठीक है। और ये गुजरात टाइटंस का पहला सीजन था जिसके कप्तान थे हार्दिक पांड्या, उनको मैन ऑफ the match का पुरस्कार मिला, ठीक। वहीं अगर राजस्थान रॉयल्स के जॉस बटलर को बात करें, मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का अवार्ड मिला। और जॉस बटलर ने सीजन में 863 रन बना के ऑरेंज कप भी जीती है, सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले को ऑरेंज कप मिलती है। वहीं युजवेंद्र चहल ने पर्पल कैप जीती है, ठीक है। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के दिनेश कार्तिक को सुपर स्ट्राइकर सम्मान मिला। वहीं अगर हम बात करें इमर्जिंग प्लेयर ऑफ the पुरस्कार का उमरान मलिक ने जीता, ठीक। ये थोड़ी मैंने एक ओवरव्यू दे दिया, बाकी पूरा डिटेल में वीडियो आप देख सकते हैं, मैं आई बटन में या लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, ठीक। नेक्स्ट है, India documentary has been honour with the 2022 L'Oeil d award. भारतीय डॉक्यूमेंट्री डैश को 2022 लॉ ऑयल डी अवार्ड से सम्मानित किया गया। वो डॉक्यूमेंट्री कौन सी है? All that breathe.
ठीक है, बहुत ही अचीवमेंट की बात है, इंडिया की डॉक्यूमेंट्री है, उसको ला ऑयल डी अवार्ड से सम्मान मिला। थोड़ा देखते हैं। ला ऑयल डी और डॉक्यूमेंट्री अवार्ड, जिसे द गोल्डन आई अवार्ड के रूप में भी जाना जाता है, 2015 में कॉन्स फिल्म फेस्टिवल के सहयोग में फ्रेंच भाषी लेखकों के समाज लॉस्केम द्वारा बनाया गया था। किसके द्वारा बनाई गई थी ये वो है, ठीक है। बाकी किसको मिला? ऑल दैट ब्रीथ को, जो कि भारतीय डॉक्यूमेंट्री है। नेक्स्ट है, who has commission India first wind solar hybrid power plant in Rajasthan Jaisalmer. Rajasthan के जैसलमेर में भारत का पहला पावर या पवन सौर हाइब्रिड पावर प्लांट किसने चालू किया है? कौन सी कंपनी ने चालू कर रखा है ये पूछ रहे हैं, या कौन ऑर्गेनाइजेशन ने, कौन पीएसयू ने शुरू कर रखा है? अदानी हाइब्रिड एनर्जी ने। तो अदानी हाइब्रिड एनर्जी ने राजस्थान के जैसलमेर में भारत का पहला, पहला है अपने में इंपॉर्टेंट है, तो पहला पवन सौर हाइब्रिड पावर प्लांट चालू किया है, ठीक। तो यहाँ तक के most important weekly current affair तो जो कि बहुत हेल्पफुल है आप लोग के लिए आने वाले एग्जाम के लिए। आपका अभी सी जी एस एल के एग्जाम चल रहे हैं, एम टी एस के आने वाले हैं, ठीक है, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज़ है ये सारी Current Affairs की। और साथ में एक और इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ मैं आपको, मेरी ऐप जिसने नहीं डाउनलोड करी जाके डाउनलोड करो, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, या फिर आप गूगल प्ले स्टोर में जाके भी सर्च कर सकते हैं। एंड्रॉयड की ऐप है वो, Knowledge Rising Hub डालना, ठीक है, Knowledge Rising Hub डालना गूगल प्ले स्टोर में सर्च में, वहाँ आपको मिल जाएगी। मेरे सी जी एस एल की सी बी टी चल रहे हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, एम टी एस के सी बी टी चलने वाले हैं जल्दी ही, ठीक है। तो ठीक है, तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।